हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में अम्ब्रेला स्लीव्स की डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। शॉर्ट अम्ब्रेला स्लीव्स रहेगी ये। तो ये बैक पार्ट है और इसका फ्रंट पार्ट मैंने सिंपल फोर टक्स पे रखा है। अगर आप इसका बैक नेक डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको इसका लिंक दे दूँगी, आप इसे देखकर आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर स्लीव्स का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले स्लीव्स बनाने के लिए देखिए आपको क्या करना है, आर्म होल नाप लेना है। शोल्डर को जॉइंट कर लीजिएगा और यहाँ पर पूरा आर्म होल नाप लीजिएगा कि कितना आ रहा है। मेरे मेजर मेरे मेजरमेंट में आ रहा है साढ़े सत्रह इंच। इसका हम हाफ कर लेंगे। हाफ में ये पौना नौ इंच आ रहा है। अब देखिए हमें क्या करना है, स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो इस स्लीव्स को बनाने के लिए मैंने लिया है अस्सी सेंटीमीटर का फैब्रिक। मैं एक ही लेयर लगा रही हूँ। अगर आप दो लेयर लगाते हैं तो एक पूरा टोटल एक मीटर फैब्रिक आप लीजिएगा। प्रॉपर कटिंग होती है। अगर आप कम ले लेते हैं तो कटिंग करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि अम्ब्रेला में कटिंग जो है वो कपड़ा जो है वो ज़्यादा लगता है, साइड से कपड़ा जो है वो वेस्ट होता है। तो देखिए कपड़े को मैंने मैंने अस्सी सेंटीमीटर का पीस लिया है और इस तरीके से मैंने इसे ट्रायंगल में फ़ोल्ड कर दिया है। अच्छे से हम यहाँ पर पिन लगा लेंगे कटिंग करने से पहले। और अब हमने क्या करना है, नीचे से इसकी मार्किंग कर देनी है। ये देखिए इस तरीके से इसे गोलाई में शेप देना है कुछ इस तरीके से। बहुत ही सिंपल तरीका है ये अम्ब्रेला स्लीव्स कटिंग करने का। तो सिंपल मैंने यहाँ पर देखिए गोलाई में शेप दे दिया है। अब आपको क्या करना है कि जितनी भी लेंथ आप रखना चाहते हैं, मैंने यहाँ पर साढ़े पाँच इंच लिया है स्लीव्स का लंबाई। स्लीव्स की जो लेंथ है वो साढ़े पाँच इंच रखी है। यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच, पूरा हमें नीचे तक साढ़े पाँच इंच पर मार्क कर देना है। आप अपनी पसंद से लंबाई जो है वो कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो ये लेंथ में मैंने कुछ इस तरीके से मार्किंग कर दिया है। तो नीचे वाला जो पार्ट है वो बॉटम रहेगा, ऊपर वाला पार्ट हमारा आर्म होल वाला भाग रहेगा। अब ऊपर वाले भाग से आप आर्म होल को नाप लीजिएगा। तो ये देखिए पूरा मेरा एग्जिट आ रहा है, पूरा नीचे तक नौ इंच आ रहा है। पौना नौ इंच आया था तो पूरा मैंने यहाँ पर ले लिया है। अगर आपको छोटा पड़ता है तो आप यहाँ पर जॉइंट लगा सकते हैं। मेरा ये एग्जिट ही आ रहा है। अब नीचे से हमने क्या करना है, इसे आधा कर देना है। जैसे कि साढ़े पाँच इंच साढ़े पाँच इंच आ रहा था तो इसका हाफ यहाँ पर मैंने मार्किंग कर दिया है। ये देखिए इस तरीके से। अब आपको क्या करना है कि आर्म होल्स तरफ से जो हमने आधा इंच, ये जो साढ़े पाँच इंच का आधा मार्क किया है, इसे आपको स्लीव्स की तरफ मिला देना है कुछ इस तरीके से। गोलाई देते हुए यहाँ पर हम इसे मिला देंगे। और अब हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे कर लेंगे कट। तो कट आपको इस तरीके से यहाँ पर इसे कर लेना है। अगर आप इसके अंदर दो लेयर लगाना चाहते हैं तो इसी तरीके से आपको एक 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 लेयर आप और कटिंग कर सकते हैं। मैंने दोनों स्लीव्स की कटिंग यहाँ पर साथ में ही कर ली है।
ये देखिए इस तरीके से प्रॉपर शेप यहाँ पर हमारा कटिंग हो गया है। अगर कपड़ा छोटा लगता है तो साइड में आप जॉइंट कर सकते हैं कपड़े को और इसे बीच में से ओपन कर लेंगे। आधा इंच मैंने यहाँ पर और इसे डाउन कर दिया है। ऊपर वाला भाग आर्म होल तरफ वाला है, नीचे वाला भाग जो है वो बॉटम पार्ट है। स्लीव्स हमारी कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगी। नीचे वाले भाग पर आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ पर आप चाहें तो इसे सिंगल फोल्ड कर सकते हैं और फिर उसके बाद एक फोल्ड और कर सकते हैं, या फिर आप इस पर पीको कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैं आपको बताती हूँ। अगर आप इसे डबल फोल्ड करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर लीजिएगा, और अगर और फोल्ड करना दूसरी तरीके से करना चाहते हैं तो एक पहले सिंगल फोल्ड कीजिएगा, उसके बाद इसे फिर से एक बार फोल्ड करके आप इसके नीचे वाले पार्ट पर फिनिशिंग कर सकते हैं। मेरे पास देखिए फुट है और मैं आपको बता दूं इससे पीको नहीं होता है, इससे सिर्फ हम पतली सिलाई लगा सकते हैं, एकदम बारीक सिलाई यहाँ पर लग जाती है। तो जेक मशीन में आप पीको का कोई इसमें फुट नहीं आता है। मेरे पास यही वाला फुट है जिससे कि मैं यहाँ पर एक बारीक सिलाई लगा सकती हूँ। अगर आपके पास नहीं होता है तो कोई बात नहीं, आप इसे बारीक सा फोल्ड कर सकते हैं, एक सिलाई कॉर्नर की लगा के फिर उसे दोबारा से फोल्ड कर सकते हैं। पीको कराना चाहें तो पूरा ब्लाउज़ आप कंप्लीट कर लें, उसके बाद आप बाहर से पीको करवा सकते हैं। पीको इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। अब देखिए इसके बाद मैं इसे पतली सिलाई लगा रही हूँ। जो मैंने आपको फुट दिखाया था मशीन का, उसे चेंज कर लिया है मैंने, और यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से एकदम बारीक सिलाई लग जाएगी। तो ये पीको नहीं होता है, पतली सिलाई यहाँ पर आ जाती है पीको जैसी। ये देखिए इस तरीके से। तो ये नीचे के बॉटम वाले पार्ट पर हमारी फिनिशिंग आ गई है। इसके बाद अब इसे हम अटैच करेंगे। तो अटैच आपको नॉर्मल स्लीव्स जैसा ही करना होता है। मैं इसे दोनों भाग से नाप कर चेक कर रही हूँ, कहीं से बड़ा छोटा तो नहीं है। और सेंटर में एक छोटा कट लगाएंगे, सेंटर से स्लीव्स को जॉइंट कर देंगे। ये देखिए आप आगे से भी कर सकते हैं और सेंटर से जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स करते हैं उसी प्रकार से कर सकते हैं। स्लीव्स यहाँ पर एकदम बराबर बैठेगी क्योंकि हमने आर्म होल जो है वो नाप कर ही स्लीव्स का कटिंग किया है। ये देखिए एक तरफ का पार्ट मैंने स्लीव्स का अटैच कर दिया है, दूसरी तरफ का करके दिखाती हूँ। तो मैं आपको आगे से भी करके दिखा देती हूँ, ये बिल्कुल बराबर से ही बैठेगी स्लीव्स हमारी। ये देखिए यहाँ से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए ही सिलाई लगाइएगा। एकदम कॉर्नर पे सिलाई लगाने से क्या होता है, सिलाई सरक जाती है। तो आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए आपको सिलाई लगानी है। इस पर डबल सिलाई भी आप लगाइएगा।
तो देखिए स्लीव्स बिल्कुल बराबर से बैठी है और पहनने के बाद भी इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा और ये बनाने में काफ़ी इजी है। अब हमने इसे साइड में फिटिंग की सिलाई लगानी है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपको स्लीव्स के जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए, स्लीव्स के जो जोड़ होते हैं उन्हें दोनों को मिलाते हुए आपको यहाँ पर एक कॉर्नर की सिलाई लगानी है। इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को करेंगे कट और दूसरी तरफ से भी हमने यहाँ पर जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए पहले सिलाई लगा देनी है। इसके बाद हमने एक्स्ट्रा पार्ट जो निकल रहा था उसे कटिंग कर दिया है और इसके बाद अब हमने क्या करना है, इसे जो हमारा ब्लाउज़ है इसे हम उल्टा कर लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। फिर हमने चेस्ट और वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। चेस्ट का ले लेंगे यहाँ पर हम नौ इंच छत्तीस साइज़ का ये ब्लाउज़ है और नीचे कमर है तीस इंच, उसका चौथा भाग ले लेंगे साढ़े सात इंच और देखिए इसमें इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे फिटिंग की। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ का पार्ट भी फिटिंग कर लेना है और इसमें आप गहराई, अगर इसमें जो स्लीव्स हमने कटिंग किया था इसमें गहराई देने की आपको ज़रूरत नहीं होती है अम्ब्रेला स्लीव्स में, तो आप इसमें गहराई नहीं भी देंगे तो चलेगा। दूसरी तरफ का पार्ट भी हमने फिटिंग कर देना है इस तरीके से और इसमें देखिए सीधी ही सिलाई यहाँ पर आ जाएगी। इसी के साथ ये ब्लाउज़ बनके हमारा कंप्लीट हो गया है। शोल्डर जो है उससे पीछे करते हुए आपको गले से अच्छे से पक्की सिलाई लगा देनी है। तो मैं इसे आपको प्रॉपर करके दिखाती हूँ किस तरीके से इसका लुक आया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ब्लाउज़ बन के कंप्लीट हो गया है और ये इसका फाइनल लुक है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।